इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि SpaceX mars तक क्यों जाना चाहती है और वो कैसे जाएंगी, क्या mars हमारा अगला घर हो सकता है। जानने के लिए इस पूरी वीडियो को देखें। नमस्कार, आप देख रहे हैं ईच एंड एवरीथिंग चैनल, मैं हूं आपके साथ Manasvi Raj. SpaceX प्लान कर रही है कि वो mars तक जाए, mars पे घर बनाए, mars पे लिविंग बीइंग को लेकर जाए, वहाँ पे पूरी एक सोसाइटी डेवलप करे। ऐसा कैसे हो सकता है, क्यों mars पर हम जाना चाहते हैं? mars पे तीन कारण सबसे बड़े हैं। पहला तो वहाँ पे सनलाइट है जो कि लिविंग बीइंग को सपोर्ट कर सकती है, सनलाइट वहां तक पहुंचती है। दूसरी बात, gases, carbon dioxide, nitrogen gas और एर्गन गैसेस और भी ऐसी कई गैसेस हैं जो लाइफ को सपोर्ट करती हैं, लिविंग बीइंग को सपोर्ट करती हैं। और द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, वहां पर ग्रेविटी है। जी हाँ, धरती की ग्रेविटी का 38% ग्रेविटी mars पे भी अवेलेबल है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक लिविंग बीइंग को जिंदा रहने के लिए। आजकल आप देखते होंगे कि स्टारशिप का लॉन्चिंग हो रही है, तो स्टारशिप से ही Spacex प्लान कर रही है कि वो जाएंगे। स्टारशिप है क्या? स्टारशिप अब तक का सबसे पावरफुल रॉकेट है, सबसे पावरफुल लॉन्च व्हीकल है जो कि बनाया गया है। यह 100 मैट्रिक टन को लेकर जा सकता है अर्थ ऑर्बिट तक। साथ ही साथ इसमें एक रिफ्यूलिंग सिस्टम है। ये रिफ्यूलिंग सिस्टम लोकल रिसोर्सेज जो आसपास गैसेज अवेलेबल हैं उनका प्रयोग कर कर रिफ्यूल कर सकता है अपने आप को और आगे के स्पेस मिशन के लिए, आगे के जर्नी के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सकता है। साथ ही साथ ये जो स्टारशिप है ये वर्टिकल टेक ऑफ और वर्टिकल लैंडिंग में भी कारगर है, तो इसलिए स्टारशिप का प्रयोग होगा अगर mars तक जाने के लिए। यहाँ पे आप एक पिक्चर देख सकते हैं, एक एस्ट्रोनॉट mars पे घूम रहे हैं। तो आशा करते हैं कि हम जल्द ही mars पर अपने सफलता पाएं, mars तक पहुंचे। और आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को, लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा इस वीडियो को, और एक वीडियो आ रही है साइड में, उसको जाकर आप देख सकते हैं। Good bye, have a nice day.